बॉलिवड आक्ट्रिस कंगना रनौत की फिल्म मने करने का को रिलीज हुए एक हफते से ज्यादा का समय बीट चुका है लेकिन इस पर विवात थमने का नाम नहीं ले रहा है फिल्म के को डारेक्टर क्रिश के बाद अब कंगना ने अब बॉलिवड पर निशाना साधा है हाल ही में कंगना ने एक इंटर्व्यू के दौरान उन स्टार्स पर निशाना साधा है जो उनकी फिल्म देखने नहीं पहुँचे उन्होंने आलिया भट, ट्विंकल खन्ना और आमिर खान को भी आड़े हाथों लिया है कंगना ने कहा कि जब 2014 में उनकी फिल्म क्वीन रिलीज हुई थी तो सभी ने तारीफ की थी लेकिन अभी जब मने करने का आई हैं तो बॉलिवड चुप है ऐसा क्यों? कंगना ने कहा कि आलिया ने उन्हें राजी का ट्रेलर भेजा और देखने की गुजारिश की ये फिल्म मेरे लिए करन या आलिया की फिल्म नहीं थी बल्कि सहमत खान की फिल्म थी ये लोग कैसे इतने नीच हो सकते हैं? ये लोग किसी फिल्म को किसी एक ग्यक्ती से कैसे जोड़ कर देख सकते हैं? बॉलिवड आक्टर अक्षे कुमार इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म मिशन मंगल को लेकर चर्चा में हैं हाल ही में अब अक्षे का करन जोहर के टॉक शो कॉफे विद करन से एक विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है इस विडियो में शो के होस्ट करन अक्षे से पूछ रहे हैं कि अगर आप शादी शुदा ना होते तो किस आक्षे को रोमांटिक डेट पर ले जाना चाहते इस सवाल पर अक्षे कुछ देर सोचने के बाद बोले वो अपनी सास डिंपल का पाडिया को डेट पर ले जाना चाहते और सारी रात उनसे उनकी बेटी के बारे में बात करते इस पर करन अक्षे से कहते हैं कि ये जवाब जरूर तुम्हें तुम्हारी वाइफ ट्विंकल करना ने सिखाया होगा वर्क फ्रंट की अगर बात करें तो अक्षे मिशन मंगल के अलावा सूर्य वन्शी में नज़र आएंगे इस फिल्म में उनके साथ सोनम कपूर को लेने के लिए चर्चा हो रही है इससे पहले सोनम और अक्षे फिल्म पैड मैन में एक साथ स्क्रीन शेयर कर चके हैं बॉलिवड के जगु दादा यानिकी जाकी श्रॉफ ने बॉलिवड में ऐसी ऐसी फिल्में दी हैं जिसे जहन से निकाल पानम मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन है इस लिस्ट में तृदेव राम लखन और करमा जैसी फिल्मों के नाम शुमार है इसी के साथ साथ जाकी का नाम बॉलिवड के उन अभिनेताओं के लिस्ट में शुमार है जो इंडस्ट्री में लगभग हर किसी के साथ रिष्टा साज़ा करते हैं और अपने कूल नेचर के चलते सभी के फेवरिट हैं आज हम जाकी से जुड़ी एक ऐसी खबर आपके साथ शेर करने वाले हैं कि सलमान खान के फैंस चौक जाएंगी जी हाँ आपको बता दें कि सलमान को बॉलिवट में जाकी दादा की वजह से ही ब्रेक मिला था ये हम नहीं बलकि खुछ जाकी ने एक इंटर्व्यू के दौरान खुलासा किया था जाकी ने इस इंटर्वियू के दौरान कहा था कि सलमान अपने करियर में काफी अच्छा कर रहे थे मैं उन्हें तब से जानता हूँ जब वो छोटे थे क्या आपको पता है कि सलमान ने अपनी पहली फिल्म बीवी हो तो ऐसी मेरी वजह से ही पाई थी यही वजह हैं कि सलमान जाकी का बहुत सम्मान करते हैं और जल्द ही दोनों अली अब्बास जफर की फिल्म भारत में भी साथ नज़र आएंगे मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म में जाकी सलमान खान के पिता का रोल अदा करने वाले हैं बीते दिनों ही इस फिल्म का नया टीजर रिलीज हुआ था जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया है इस फिल्म में सलमान के ओपोजिट काटरीना कैफ नज़र आएंगी इस फिल्म में तबू, दिशा पतानी, सुनील ग्रोवर, वरुन धवन जैसे सितारे नज़र आने वाले हैं ये फिल्म इसी साल इद के मौके पर रिलीज होगी फिल्हाल तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं कि आप इस फिल्म में जाकी और सलमान को एक साथ देखने के लिए कितने उत्सुख हैं अभी विडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ, बाई बाई